हलो एंड वेलकम गाइज वेलकम बैक तो मैं चैनल एंग्री टेक वेल ब्रो आयव नो एडिया वाइट्स नेम इस एंग्री जब हम नया gaming PC या laptop खरीते हो तो बहुत excitement में उसे लंबे समय तक गेम खेलते रहते हैं editing करते रहते हैं और हमें पता भी नहीं लगता कि CPU का temperature क्या हो रहा है ना हम चेक करते हैं कि वह हमारे CPU या GPU का temperature कितना हाई है और इन सब में सबसे दिक जो affect होता है वह हमारा CPU और लगातार यूजिस के वज़े से लगतार overheating के वज़े से हमारा CPU की performance over the time slow हो जाती है in fact लंबे समय तक overheating होगी हमारे CPU में तो इसकी life भी drop हो जाती है तो एक बर हमारे PC या laptop की CPU slow हो जाती है ना तो फिर डजन मैटर कि कितने GB का RAM है कितने GB का graphics card है वह performance नहीं मिल पाती है so in this video I'll talk about why we should under our CPU especially our laptop CPU so without any further ado let's get started so first of all let's talk about what is undervolting देखो जो हमारे PC या gaming laptop में CPU होता है उसको एक default voltage दिया जाता है actually में उसको उतने की जरुवत नहीं होती है अगर उसको थोड़ा कम भी कर दे तो वह अपने performance को बिना drop किये अराम से smooth work कर सकता है तो जिसमें एक software के थुर हम अपने CPU और GPU का भी किया जाता है but in this video I'll talk about only CPU is undervolting so एक software के थुरू CPU को उसके default voltage से खोड़ा कम voltage दिया जाता है उसको ताकि वह overheating नहीं हो और उसका performance भी उतने काही उतना बना रहे है so undervolting में हम CPU की actual performance को बिना drop किये उसके voltage को कम करते है और उसके performance को same बनाया रखते है इससे हमें बहुत फा तो CPU अपने एक particular temperature के बाद वो नीचे अजाने को सिस करेगा उसके लिए वो आपके performance को drop करेगा जिसे हम throttling करते हैं तो CPU बार बार थ्रॉटल होगा overheating के वज़े से अगर आप laptop यूज करते है तो आपके battery life extend हो जाएगी overheat कम होने के वज़े से और overall CPU का जो life होता है वो बढ particular environment में मैं इसे थोड़ा सार लिमिट को थोड़ा डाउन करते हैं तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा कि कौन-कौन क्यूंकि सभी CPU के अलग-अलग model के अलग-अलग अलग अटर वोटिंग होती है तो मैं उस वीडियो में सभी आपको पूरा डीटेल में बता दूंगा क कौन सा सॉफ्टवर की बात करूं तो दो है में जिसे मैं जानता हूं और भी बहुत सार है थ्रोटल स्टॉप नाप का एक सॉफ्टवर है उसके मदद से हम अपने CPU को टाउन करेंगे तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ला